तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं rrc ग्रुप डी एग्जाम के रिगार्डिंग। देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको बताने वाला हूं कि एग्जाम डेट आपका यानी एग्जाम जो है आपका कब हो सकता है, 2021 में होने के कितने चांसेस हैं और 2022 में होने के आपके कितने चांसेस हैं। इस वीडियो में फ्रेंड्स मैं आपको कोई भी हवा हवाई बात नहीं बताने वाला हूँ। मैं पूरा आपको नोटिस दिखाऊंगा, जो भी एसएससी के या किसी की भी नोटिस है वो सारे उन नोटिस के थ्रू मैं आपको बताऊंगा कि आपका एग्जाम कब हो सकता है, कितने चांसेस हैं आपके 2021 में होने के। तो देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको एक नोटिस दिखा देता हूँ, मैं आपको नोटिस दिखाऊंगा उसके बाद बात करेंगे पूरी। तो सबसे पहले जो यहाँ पर ये एसएससी का जो एग्जाम शेड्यूल है, ये सीजीएल का यानी combined graduate level skill test होना है 15/9/2021 और 16/9/2021 में, यानी सितंबर चल रहा है, आज 11 तारीख है, इसकी 15 और 16 में जो है इसका सीजीएल का एग्ज़ाम होना है। उसके बाद जूनियर इंजीनियर यानी जो जेई वाला एग्ज़ाम होना है, पेपर सेकंड है इसका 26/9/2021 में, यानी जो आपका सितंबर है इसकी 26 तारीख को। देखिए फ्रेंड्स, सितंबर में तो आपका rrc ग्रुप डी का एग्ज़ाम किसी ही हाल में नहीं हो सकता है, यानी सितंबर में किसी सूरत हाल में नहीं हो सकता है। तो आपका जो सेकंड एग्जाम यहाँ पर होना है 26/9/2021 में होना है। उसके बाद देखिए नेक्स्ट जो मंथ था, नेक्स्ट मंथ है अक्टूबर का 10वां महीना, जिसमें आपका rrc ग्रुप डी का एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जा सकता था। तो इसमें होना है एमटीएस मल्टीटास्किंग वाला, यानी मल्टीटास्किंग स्टाफ वाला, एमटीएस वाला 2020 का फर्स्ट पेपर 5 अक्टूबर से 20 अक्टूबर तक, यानी 5 अक्टूबर से 20 अक्टूबर तक यहाँ पर आपका ये एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाएगा। उसके बाद जो है स्टेनोग्राफर ग्रुप सी और ग्रुप डी एग्जामिनेशन दो, 2019 इसका स्किल टेस्ट होना है, ये आपका 21 अक्टूबर और 22 अक्टूबर में होना है। तो फ्रेंड्स ये जो आपका अक्टूबर तक का जो आपका शेड्यूल है एसएससी का ये है। उसके बाद का जो नेक्स्ट शेड्यूल है वो ये रहा, कंबाइंड हायर सेकेंडरी यानी 10+2 लेवल की जो होती है, इसका स्किल टेस्ट होना है 3/11/2021 में, यानी नवंबर में। उसके बाद आपका sub inspector in Delhi police and central arm forces examination 2020 इसका सेकंड पेपर होना है 8/11/2021 में। उसके बाद आपका स्टेनोग्राफर सी और डी का एग्जामिनेशन होना है, यानी सीबीटी होना है 11/11/2021 से 15/11/2021। और फ्रेंड्स उसके बाद आपका जो जीडी का है ये होना है आपका सी यानी सीबीटी ही होना है 16/11 से 15/12 तक। तो फ्रेंड्स देखा आपने कैसे 15 सितंबर से लेकर यानी 15 सितंबर से लेकर अक्टूबर पूरे आपका अक्टूबर में क्या होना है आपका जो आपका एमटीएस वाला होना है। उसके बाद नवंबर और दिसंबर में आपका देखिए यहाँ पर जो आपका 10+2 वाला होना है और सबसे जो इसमें मेन है वो होना है आपका जीडी वाला एग्ज़ाम। तो सितंबर से लेकर पूरा 15 दिसंबर तक आप कह सकते हैं कि एसएससी का जो है आपका एग्ज़ाम रिजर्व है, यानी कि सभी जो डेट्स हैं वो फिक्स्ड हैं, कुछ बीच बीच में खाली है तो आपका rrc ग्रुप डी का एग्ज़ाम वो बीच बीच में तो हो नहीं सकता। अब मैं आपको बताता हूँ कि मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ कि 2022 में आपका एग्ज़ाम जो है वो पोस्टपोन हो सकता है। उसके पीछे का रीज़न सबसे पहले है एग्ज़ाम कंडक्टिंग एजेंसी टीसीएस।
पहला रीजन, क्योंकि देखिए टीसीएससी आपके एसएससी के एग्जाम कंडक्ट कराती है और टीसीएससी जो है आपके rrc group D का एग्जाम कंडक्ट कराने वाली है। तो एक कंपनी एक समय पर दो एग्जाम कंडक्ट नहीं करा सकती। चलिए मान लिया अगर ये करा भी लिया तो आपका दूसरा जो दिक्कत यहाँ पर आने वाली है स्टूडेंट्स, यानी जो भी स्टूडेंट्स हैं। अब बहुत से स्टूडेंट ऐसे होंगे जिन्होंने या तो डाल रखा होगा आपका एमटीएस में, या फिर आपका स्टेनोग्राफर में, या फिर जीडी में। तो इन एग्ज़ामों में अब ऐसा है क्योंकि डेट क्लैश करती हैं तो काफ़ी सारे बच्चे इसका भी विरोध करते हैं कि भाई डेट क्लैश ना करें, और इतना जो एग्ज़ाम कंडक्टिंग एजेंसी होती है वो भी देखते हैं कि डेट क्लैश ना करें। तीसरी आपकी जो सबसे बड़ी दिक्कत है वो होने वाली है सेंटर्स की, अगर एग्ज़ाम एक साथ होते हैं तो। यानी देखिए एसएससी का एग्ज़ाम भी ये नहीं कि थोड़े बड़े बच्चे देते हैं, ऑल ओवर इंडिया एग्ज़ाम होता है। काफ़ी सारे कैंडिडेट्स ऐसे होंगे आप में से भी जो एसएससी का भी एग्ज़ाम आपने डाल रखा हुआ फार्म और आपका rrc group D का भी। तो ऐसा तो है नहीं कि बहुत सारे यहाँ पर एग्ज़ाम होते हैं। तो अगर आपका, चलिए मैंने मान लिया कैंडिडेट्स का भी कोई इशू नहीं यहाँ पर होता है, कंपनी को भी कोई इशू यहाँ पर नहीं होता है एक साथ एग्ज़ाम कंडक्ट कराने में, तो सबसे बड़ी जो यहाँ पर दिक्कत आने वाली है वो आने वाली है सेंटर्स की। देखिए फ्रेंड्स, सेंटर किसी भी सिटी में इतने नहीं होते कि एसएससी के कैंडिडेट्स को और rrc group D के कैंडिडेट्स को एक साथ संभाल सके। तो फ्रेंड्स इसलिए मैं आपको बता रहा था, यानी मैंने आपको जो थंबनेल में भी दिया था कि आपका जो एग्ज़ाम है वो 2022 में पोस्टपोन हो सकता है, आपका एग्ज़ाम 2022 में कंडक्ट हो सकता है। अब बाकी कुछ टाइम मिल भी रहा है बीच बीच में, तो देखते हैं कि अगर आरआरसी चाहे तो एग्ज़ाम कंडक्ट हो भी सकता है बीच बीच में, जैसे यहाँ पर जगह यानी कि जो विंडोज़ मिली है एसएससी के बीच में, या फिर ऐसा हो सकता है कि एसएससी ने पहले से ही, यानी जो टीसीएस है एसएससी के लिए पहले से ही ऐसा शेड्यूल दिया हो कि बच्चे जिसमें कम हो, यानी आधे सेंटर्स में rrc group D का एग्ज़ाम और आधे सेंटर्स में एसएससी का एग्ज़ाम जो है चलता रहे। तो फ्रेंड्स देखते हैं क्या होता है, लेकिन अभी जो ये हाल है मैंने आपको दिखा दिया है पूरा एसएससी का शेड्यूल, तो ये सारे के सारे इसी बात की ओर इशारा कर रहे हैं कि आपका जो एग्ज़ाम है वो 2022 में कंडक्ट हो या फिर 15 दिसंबर 2021 के बाद हो। तो सीधा सीधा 2022 ही यहाँ पर निकल कर आती है। तो देखते हैं बाकी क्या होता है, आपको तैयारी नहीं छोड़नी है। देखिए फ्रेंड्स, इस वीडियो का मतलब मेरा ये नहीं था किसी को डिमोटिवेट करूँ, आपको तैयारी में लगे रहना है। rrc group D की आपकी तैयारी अगर हो गई है तो अच्छा आप रिवाइज़ करते रहिए, बाकी और एग्जाम की तैयारी में आप साथ साथ करते रहिए, क्योंकि ये आप भी जानते हैं कि एसएससी का जो एग्ज़ाम होता है कोई छोटा मोटा एग्ज़ाम नहीं होता है, और rrc group D का भी जो एक करोड़ बच्चों से, जो एक करोड़ से ज़्यादा बच्चों ने यहाँ पर अप्लाई किया हुआ है। तो फ्रेंड्स यही बताना था इस वीडियो में कि क्यों आपका एग्ज़ाम 2022 में भी जा सकता है। मैंने ये नहीं कहा इस वीडियो में कहीं भी कि जा रहा है यानी हो चुका है, मैंने कहा है कि जा सकता है, काफ़ी ज़्यादा चांसेस है 2022 में होने के। तो फ्रेंड्स यही बताना था इस वीडियो में। Thank you for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।